हसरते ही हसरते हैं और क्या है जिन्दगी का अलाम ये भी दूसरा है ये नहों ऐसा कभी होता नहीं करना फिर कोई यहां हचता नहीं रोता नहीं हसरते ही हसरते ही कि मुझसे लगा मिलने के लिए तुम्हारे पास कई बहाने हैं और उपर से कहते हो कि तुम्हारी याद आती है सावी चल्दी वारपस आजाओ अब मैं कैसे आ जाओ अब डिलिवरी कोई पास परवड तुन ही की जा सकती न एक वाद हो रहा हुआ है मर्दों के मामले में तुम्हें गाइडन्स की ज़रूरत कब से पढ़ने ले तुम्हें सावी के साथ शादी कर ले तक से तेरे खूपा जी क्या तेरे यह आते जाती थे यह तुम क्या पूशियो गुआ जब बच्चा रोने लगे तो उसके आख में क्या देना चाहिए हाई जनम तुझको बेते बनूगी यह शोधा में गुपाँ हाा बनूगी यह शोधा में गुपाँ माद्वी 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 क्या है? नज्दीक पर इतन नज्दीकने माद्वी अचा डॉक्टर ने सावी को कल की डेट गी थी तो? उसे लेबर पेंस क्योंने शुरू हो रहे है सावी के लेबर पेंस से तुम्हें क्या लेना देना? अरे भी आने वाले महमान के स्वागत के लिए मैं बहुत उच्छुख हो बुवा सावी सावी तुम्हारे पेट में दरवर नहीं हो रहा है जरा भी नहीं लेकिन डॉक्टर न तो तुम्हें कल की डेड़ती थी थी बुवा देखो ना पुपाजी क्या बोल रहे है तुम्हें आफिस नहीं जाना है क्या? अरे मैं आफिस अला गया और उसके लेबर पेंस शुरू हो गया तो अ ओमाइगोड देखा लेबर पेंस शुरू हो गया ड्राइवर ड्राइवर जल्दी गाड़ी बाहर निंकालो माधवी सावी को हम नर्सीम में ले चलते हैं ड्राइवर नहीं ने पुपाजी इसके कोई जरूत नहीं है अरे क्या जरूत नहीं है गर में नया मेमान आने वाला है लेबर पिंज शुरू हो गए है द्राइवर नहीं पुबा जी यह लेबर पिंज नहीं है तो पकोड़ा में मिर्ची है ले पानी पिले और और आप भी फैक्टरिज आईए हलो हां मैं बोल रहा हूं कौन तरिपाडी जी अच्छा हूं आपने फोन किया बई आज भी मुझे अब आपने देर जाएगी क्या है कि अमारे गर में जो नया महमाने वाला है न उसकी गाड़ी लेट हो गई है लेकिन क्या है कि कभी भी सिगनल मिल सकता है तुम वहां मैंश करना ऐसा नहों कि मेरी गाराजरी में फैक्टरी में हर्ताल बरताल शुरू हो जाया हां सुनो पि ऐसे भी वह फैक्टरी के लेबर पेंसे परेशान है लेकिन सावी के लिए तुम्हें इतना परेशान होने की क्या ज़रूरत है तो क्या उसके लिए परेशान होने का ठेका सिर्फ तुम ही ने रखा है ओफो वाजी फुपाजी प्लीज आप लोग आपस में बहस मत कीजिए इससे मुझे टेंशन होती है और एक तो शामु ने सुभा से फोन नहीं किया अरे वो हमारे फोन का इंतजार कर रहा होगा वो तुम्हारे जैसा उतावला नहीं है उसे पता है डिलिवरी एक दो दिन आगे पीछे हो सकती है अरे लेकिन क्यों आगे पीछे हो रही है मेरी प हमें सॉअचा प्लानिंग हो ती पर जिसन जोल्ग और के अरे अंदर अंदर आगे आपर महीं जर्बयाखर अजा ओने यह जो अपना सह पचे का जूला ऐसा होता है सब्सूत पर कैसा होता है जोटि उतने बच्चे का जूला कभी देंस ते मि applies दूखने अचे कम आधि पुपाजी, एक तो आप बच्छाने हर्कते करते हैं, और उपर से पुपाची को ताने कसते हैं अरे लेकिन इस धूले में बुरा ही क्या है? ये पड़ों के लिए है, बच्छों के लिए नहीं, जूलेवाले इस वापस ले जाओ ऐसे कैसे वापस ले जाओं? हिलाते हिलाते ले जाओ, चलो, ले जाओ, ले जाओ, और पुपाजी, आप भी ओफिस जाओए लेकिन तुमारी डिलिवरी? उसके आप चिंता मत कीजिए, बुपाजी है ना मेरे साथ, और वैसे भी मैं शाम्बो को फोन करके बुला लूँगी, फिर तो ठीक है? ठीक है, इसे तो बस सिर्फ बहाना चाहिए मूब फुलाने को बुपाजी की बातों को सीरिसली मत लो बहार के याथ मे ट्मी के सबना, बुपाज और लो बुपाजी. एसे ज़रकरीब हाईजिक प्लीज और ज़िए गिए? बस, अब अगर इसे जादा करीब आया, तो सारे स्टूटेंट स्ट्राइक पे चले गए जा ओके, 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 आम सो सॉरी सॉरी सारा शाम से पूछिये ना, वा में पे तक खुशकपर की में दे रहे है कैसी खुशकपरी? अरे भाई, उनकी मिस्स को डॉक्टर ने कल की डेव दे थी, जरब पता करवाई है ना, वो बाप बने है भी या नहीं? उनके बाप बनने से आपको का खरक पड़ने हो रहा है? मिश्रा ची सॉरी भाई, शाम मिस्टर मिश्रा आप मेरी बात को डिस्टॉर्ट करके बता रहे हैं मैं तो सिर्फ यह जानना चाहती थी, कि प्रॉफिसर शाम ने अभी तख हमें खुशखवरी क्यों नहीं दी मिस्स दलाल मैं खुद बेताब हूँ, खुशखवरी सुनने करी लेकिन मिस्स दलाल क्यों बेताब हैं? बेता बेताब कुछ नहीं यह, मैं तो सिर्फ यह जानना चाहती थी, कि बाप बनने की ख़वर सुनकर प्रॉफिसर शाम रियक्ट कैसे करते हैं? अच्छा आप ही मुझे बताईए मुझे कैसे रियक्ट करना चाहिए कुछ लोग तो सर्प्राइब हो जाते हैं मैं क्यों सर्प्राइब होने जाता हूं कि मैं बाप बनने वाला हूं और कुछ लोग अपना माथा पीट लेते हैं जैसे कि आपके डैडी ने पीटा होगा हलो हाजी एक मिनट प्रॉफिसर और्पा अपका फोन है थावि कब बाइज ने करके ना वे सारी पॉर रोध sta can out तो के तुम्हारे फॉन का पर दे शार कर रही थी सॉरी तवी मैं जरह बेुजी था इतने बेंचे यृत बेजिए तो मया मुझ शらसे ब सब मुझे मुझे समय ने मुझा सार ने Dale दरसल मैं तुम्हारे फोन का इंतिजार कर रहा था मेरे? हाइमिन फुपा जी के शामू, मुझे मजबूर होकर कहना पड़ रहा है कि तुमसे तो मेरे फुपा जी अच्छे है जब ने सारे काम तम छोड़ कर मेरे लिए परिशान है आफिस से बार-बार फोन कर रहे है मेरा हाल पूछने के लिए और उन्हें हमारे बच्चे के लिए जूला भी खरीदा था सावी, किसी भी सिच्यूएशन में रियेक करने का हर एक आदमी का अपना एक तरीका होता है तुम्हारे फुपा जी इमेच्योड है यह तुम क्या कह रहे हो शामू हाँ, कोई भी सेंसिबल आदमी बच्चे के पैदा होने से पहले जूला नहीं करीता यह जजबातों का सवाल है अक्सर जजबाती लोग ही ऐसी हरकते करते हैं शामू, तुम्हे मेरे माइके वालों के बारे में ऐसी बात ही करेगा कोई हक नहीं है दुख की बात तो यह है सावी कि पती चाहे कितना भी प्यार दे पत्नी को हमेशा माइके वाले ही अच्छे लगते हैं शामू, तुम्हार खूल रहे है कि मैंने तुम्हे तुम्हे कहा था कि मेरा सुचुराई की तुम्हे और माइका भी सर, चार्टर अब डिमांड्स में यूनियन की पहली डिमांड है तन्खा बढ़ा दी जाए और दूसरी डिमांड है, मेडिकल फैसलिटिस में इंप्रुमेंट हो और तीसरी मांग है, फैक्टरी की महिला करमचारियों के बच्चों के लिए बेबी सिटिंग का प्रबंध हो त्रिपाथी, जी यूनियन के चार्टर अफ डिमांड्स की तरह फैक्टरी के मालिक का भी एक चार्टर अफ डिमांड्स तयार करो जी, मैं कुछ समझा नहीं सर अगर मजदूरों की मांग है के हमारी तंख़ा बढ़ाओ तो हमारी मांग यह हमारा प्रॉफिट बढ़ाओ और जहां तक दवा दारू के फैसिलिटिस का सवाल है तो हम भी यह चाहते हैं के मजदूर दारू कम पिए ताकि दवा की नौबत ही नहाए यह राइट सर्व, वेरी राइट और जहां तक बेबी सिटिंग का सवाल है तो पहले मम्मी सिटिंग करवाओ मम्मी सिटिंग? जब भी मैं फैक्टरी में राउंड माने जाता हूं तो सारी महिला करमचारियों को गायत पाता हूं पहले मम्मी सिटिंग, बाद में बेबी सिटिंग ठीक है सर, तो मैं एक रव ट्राप बनाता हूं त्रिपाडी जी अभी जब बेबी सिटिंग का जिक्र आ ही गया है तो मैं आपसे एक सला लेना चाहता हूं मैं ओनर सर, क्या आप मुझे बता सकेंगे कि छोटे बच्चे को गोद में कैसे उठाया जाता है स्वरी सर, अगर मुझसे कोई भूल हो गई हो तो अरे नहीं こक नहीं कि लिए नहीं कि बात नहीं कर रहा हूं सिब कर रहां ुब लेंसर इस इस मामले में तो मैं भी एनजान ह CAP क्या अरे आप तो तीन चार बच्चों के बाप हैं उनको गोद में ले हुए तो अर्षा भीद गया साहब, अब तो वो मुझे गोद में लेने की कोशिश करते हैं तो मुझे कौन गाइड कर सकता है? सर, ये एक अर्जिन केस में पुटाप कर लिए हूँ सर, ये आप अनीता से क्यों नहीं पूछते हैं? क्या है सर? अनीता, मुझे ये बताओ, कि नन्ने से बच्चे को गोद में कैसे उठाया जाता है? सर, मैं जब भी आपके कैबिन में आती हूँ, आप कोई ना कोई बचकाना सवाल जरूर पूछते ही है ने, ने, अनीता, इस बार गोविन साब के जनरन प्रोब्लेम है बात यह है कि उनकी भती जी माँ बनने वाली है मैं इतने नन्ने से बच्चे को शिकायत का मौका नहीं देना चाहता सर, मुझे तो लगता है आपको किसी भी बच्चे को गोद में लेने से पहले थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए हाँ सर, मैं किसको गोद में लेकर प्रैक्टिस करूँ बड़े आद्मी को तु गोद में लेकर प्रैक्टिस करनी सकता ना वान मिनिट अभी थोड़ी देर पहले रोजी टॉशॉप से अपनी बदी जी के लिए एक गुड़िया खरीद कर लाई है रियली को रोजी गुम टॉम प्रहे इमीजेटली अद ब्रिंगाड़ ओके अनिता ट्री अज्टा एक तुम लोग यही रोग यह सर रोजी अनिता बता रहे थी कि तूम टॉशॉप में से गुड़िया लेकर राई हो शबरावट ये सर्, आज हमारा नीसका अपी बर्द्ध है सर्, शाम को टाइम नी मिलता सर्, इसके लिए अभी शॉपिं करका है, I am very sorry sir, it won't happen in future sir. Hold on, hold on, hold on, hold on. मैं तुम्हें नहीं करना चाहता? Oh thank you, thank god. मैं तुम्से एक मश्वरा करना चाहता हूं. मश्वरा रोजी सर को बताओ तो बच्चे को गोधी में कैसे उठाया जाता है ओई तो वरी संपल से देखे यह करके यह मुंदी सवाल की यह अभी आप प्रेक्टिस कीजिये सर अभी आप क्या कर रहे हैं प्च्छा नाजूक होता है हमारा गुड़िया तो बच्चा सभी नाजूक है मैं समझ गया है लेकिन कैसे कैसे पटनुट है ने बता हूं आप छुप रही है आपको ब्रेक्टिस प्रेक्टिस तो है नि किया क्या करें लिए से बच्चे को ऐसा नहीं उठाथे सर आप उसके सर के नीचे हाथ रखें मुझा अच्छा अहीं सिधा पकड़िए सिधा अरे सर उसके मुझ्टी नीचे हो गई इसके पैर उपर आगए इसके तांग सर बुंडी बुंडी सर बच्चे को सीधा पकड़िये यह आप उसे शिर्शासन करवा रहे हैं अब देख्या आप दूरी मेरा मतलब यह नहीं था आप बच्चों से दुरी रहेगा सर लेकिन क्यों वो सब के लिए अच्छा होगा खास दोर से छोटे बच्चों के लिए सर बच्चे के जिन्दगी के लिए आप उसे दूर ही रहेगा रिपाधी सावीर फोन लगा फोन तो लग रहा है बुआ लेकिन कोई उठा नहीं दा समझ नहीं आप शामू कहां चले गए अधिस इसका मतलब यह आई रहा होगा चल तो चल के कुछ खाले नहीं बुआ तुम और फुपाजी खाले मैं थोड़ी दर और तुम चलो बुआ मैं आती हूं जल्दी आना हाँ क्युक्त बच्त करभातर। हलो शामू मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूं तुम हो का I'm sorry Savi मैं जरूरी काम में उलजगया था अच्छा तुम्हारे हो ना इस वोत अभी तो बहुत देर हो चुकी है मैंने तुम्हारे लिए अभी तो खाना नहीं खाया शामू सावी मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है मेरी वज़े से परेशान मत हुआ करो जाओ जाके खाना खालो तो तुम नहीं आ रहे हो सावी छोटे बच्चों की तरह जेद मत करो मेरे पास बहुत काम है मैं कर ला हूँगा ओके कि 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 सावी कुसा क्यों कर रही है तुम बहुत बदल गयो शाप मैं को लाँ तो अक्या प्रेस हाप वा अ कि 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 झार लगाचए तकुछ करते हमाँ बद्धन करते हैं दिए खिर फवेल यिजर विख टेजर दोन करते हैं दिए खाया रखाटारी यजर दो खादाटू यूरेका! सुनो, उठो ना? सुनो! अरे उठो ना? बचाओ, बचाओ, बचाओ! क्या हुआ, क्यों चीख रहे हो? अरे भूकंप आया, पलंग के नीचे छुप जाओ, चलो! अरे कोई भूकंप नहीं आया, भूकंप तुमारे सर में आया है! क्या मतलब? होश में आओ, भूकंप नहीं आया, मैंने तुमें हिलाया! अफो, क्यों मेरी नीन खराब कर दी? अच्छा किया ना? वरना सपने में किसी बिल्डिंग के मलबे के नीचे दपके मर जाते हैं! कब से घंटी बज़े जा रही है? जाओ देखो कौन है इतनी राध गया! अरे तुम क्यों नहीं जाती? अरे अगर मुझे कोई बाहर के बाहर उठा के लेगीगा तो? अरे जो पिछले 40 सालों में नहीं हुआ, वो अब क्या होगा? जाओ, जाकर दरवाजा खोलो! मैं फिर से एक बार भूकंप वाला सपना देखता हूँ! दोगवान करे भूकंप हक्किकत में आ जाए! दमाची आप इस वक्त? वह जी, वह जी सावी कहा है? लेकिन बात के है? उसे बुलाई है जाली अरे पर वो सो रही होगी मुझे उसे मिलना है इसी वक्त पर दा शामू तूम तूम तू कला ने वाले थे ना? वो कवीदा मेली देशावी कवीदा? हाँ, देखो मेलिकर लाया हूँ लेकिन शाबू तूम बैठो, मैं तूम्हे बढ़कर सुनाता हूँ बैठो, आराम से ये कवीदा जानने के तूम्हे बहुत तमनाती ना? देखो, मैं तुम्हे लिए डून कर लाया हूँ सुनो इसका मतलब तूम्हे संजा रहा हूँ इसका मतलब तूम्हे संजा रहा हूँ कोई जरूत नहीं और सच कहूं तू शामू अग मुझे इस कवीदा में कोई दिलजस्पी ने रही तुमने बेखार में तनी तकलिफ की अरे? एक लड़का तूम्हे खड़े इस कवीदा की चार पंक्ती सुनाता है जिसकी यादू में तूम छे साल तक कोई रहती हूं किसने कां तूमे की में उसकी याद में खों जाती हूं किसी को कहने की जरूबत तूम्हें मैं अपनी आंकों से बीदहarme पर इसम भूरा भी क्या है बस्पन की आदे जवादी वह संत कुछे नाती है ए लड़का जो तुम्हें खड़े खड़े इस कविता के चार बंकी सुनाता है, जिसको तुम छे साल तक नहीं खुला पाती, और छे महीने से मैं तुम्हें खुश करने के लिए ये कविता ढून रहा हूं, अना सुन कह रही है को मुझे ये ये नहीं चाहिए शामु तुम्हें हो तुम्हें क्या है, रांग के एक बचे क्या तुम इसकर देख लेकर उसे बहस करने आयो, मैं तुम्हें उसे उम्मीद के साथ आया था कि तुम बहुत खुश होगी, कि मैंने तुम्हारे लिए ये कविता ढून नीकाई मुझे हो गया शामु नहीं चाहिए मुझे ये कविता आज के बाद सिर्गें में हमारे पीच में कविता का कोई सिकर नहीं हो तुम्हें तुम सोचाओ में निकल रहा हूँ बस क्या इसलिया इधा रात के पचे हाँ अब आई हो तो यहां रहे जाओ मैं तुम्हें लिए खाना लेकर आती हूँ तुम्हें कुछ खाया भी तुम्हें होगा तुम्हें तकलिफ करने की कोई सभीवत नहीं है तुम सोचाओ मैं काना हूँ मैं सावी शामू के इतनी राद के तुम्हें नीच से जगाने आये था नहीं वह वो मेरी नीच उड़ाने आया था क्यों करता है वह ऐसा वह तुम्हें पर कहा था ना कि ओरत को अपने बीते हुए कल के बारे में अपने पती को कभी बताना नहीं चाही मेरे शामू को सभीश के बारे में सब कुछ बता दी रहे जिसके अज़ में पर पश्तार एए क्यूं यह कवी बताली मेरा था जो सभीश के मुझे कही साल पहले पर पर सुनाथी दी आफर रहे एवाज बताली था अभस अग्सेट शब अच्छा इस हम निग। अग्समादे थे ओर राग। ते ओो स्कॉत अगवय को लाकंग ये सपर लेकर चला हमको कहा राशनी के साथ शामिल रास्तों में है धुआ हसरते ही हसरते हैं और क्या है जिन्देगी का नाम ये भी दूसरा है हसरते ही हसरते